सीजन की शुरुआत एक बहुत बड़े हाई स्कूल से होती है, जहां मेन लीड सियोंग बैठा कुछ सोच रहा था। उसके मुताबिक सब लोग एक बराबर नहीं होते। जो लोग सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा होते हैं, उनकी बात ही कुछ और होती है। फिर सियोंग अपने आसपास रई स्टूडेंट्स को देखने लगता है, जिसमें डोशन कंपनी के मालिक का बेटा टाई सबके ऊपर है। स्कूल के बाद सियोंग फूड डिलीवरी करने चला जाता है। यहाँ हमें पता लगता है कि सियोंग कहने को तो अमीरों के स्कूल में पढ़ता है, लेकिन इस बेचारे के हालात बहुत खराब हैं, क्योंकि सियोंग की फैमिली कर्जे में दबी हुई है। कुछ लड़के सियोंग को बुली करने लगते हैं, जिससे सियोंग को टाई बचाता है। सियोंग के साथ एक प्यारी सी लड़की ना पार्ट टाइम जॉब पे आती है और दोनों की दोस्ती होने लगती है। सीन्स शिफ्ट होते हैं टाई के घर पे, जहां हमें पता चलता है कि भले ही वो रईस हो, मगर अपने डैड के हाथ का पुतला है। सियोंग को एक बूढ़ी औरत मिलती है जो काफी अजीब चीजें बेच रही थी। वो सियोंग को एक गोल्डन स्पून देकर उसकी स्टोरी बताती है कि सियोंग अगर किसी हम उम्र के घर इस चमचे से थ्री मील्स खाएगा तो उसके पेरेंट्स सियोंग के पेरेंट्स बन जाएंगे। ये सब सियोंग को बकवास लगता है, लेकिन वो फिर भी स्पून लेकर टाई के घर आ जाता है। टाई सियोंग को खाने के लिए रोक लेता है। सियोंग इस चमचे से एक मील खा लेता है। सियोंग और टाई में अच्छी दोस्ती होने लगती है और टाई सियोंग की फाइनेंशियल मदद भी करने लगता है। टाई सोचता है कि सियोंग बहुत लकी है जो अपनी मर्जी से जिंदगी गुजार सकता है, जबकि टाई अपने डैड की मर्जी का गुलाम है। वहाँ सियोंग ना को दोबारा पढ़ाई शुरू करने का कहता है। अगले दिन क्लास में एक कंपनी प्रेसिडेंट की बेटी आती है, जो कोई और नहीं बल्कि ना निकलती है। सियोंग रिपोर्ट के बहाने से टाई के घर दूसरी मील खा लेता है। टाई के डैड वैंग को गरीबों से बहुत नफरत होती है और फिर जब उन्हें पता लगता है कि सियोंग टाई की रिपोर्ट्स बनाता रहा है तो वो टाई को अमेरिका भेजने की धमकी देकर सियोंग के खिलाफ बहुत सारे पैसे लेने की झूठी गवाही दिलवाते हैं ताकि सियोंग को स्कूल से निकाल दिया जाए। सियोंग के डैड वैंग के पैरों में गिर के सियोंग को एक चांस देने का कहते हैं। ये देख सियोंग का खून खौलता है। बाद में टाई और सियोंग में हाथापाई हो जाती है। सियोंग ब्रिज से पानी में गिर जाता है। तब टाई तो उसकी मदद नहीं करता, मगर गोल्डन स्पून सियोंग को बचाता है। वहाँ से सियोंग भागता हुआ टाई के घर आता है और उसके डैड से एक बार मजीद खाना खिलाने की मिन्नतें करने लगता है। वैंग उसको खाना खिलाने के लिए मान जाता है। सियोंग जल्दी जल्दी खाना खाता है, मगर कुछ नहीं होता। वो वहाँ से जाने लगता है, मगर इतने में उधर ना आ जाती है और सियोंग को टाई बोलकर थप्पड़ मारती है। सियोंग चौंक जाता है क्योंकि बूढ़ी औरत का कहा सच हो गया था। मतलब अब सियोंग टाई और टाई सियोंग बन चुका है। शक्ल इनकी अभी भी वैसी ही है, मगर इनकी जिंदगियां इंटरचेंज हो गई हैं। सियोंग वैंग के घर में अपना लाइफस्टाइल देख बहुत फैसिनेट होता है और अपने गोल्डन स्पून को देख उसे बूढ़ी औरत की एक बात याद आ जाती है कि सियोंग के पास अपनी पुरानी जिंदगी में लौटने के तीन मौके होंगे।
एक तीस दिन बाद, एक एक साल बाद और आखिरी दस साल बाद। उसके बाद वो कभी बदल नहीं सकता। अभी स्पून पे तीस लिखा आ रहा था। उधर टाई जो सियोंग की ज़िंदगी को पुरसुकून समझता था, उसकी ज़िंदगी जीने लगता है। अब यहाँ से मैं टाई को सियोंग और सियोंग को टाई बुलाऊँगी। टाई और वैंग ना और उसके डैड के साथ डिनर कर रहे होते हैं, जहाँ हमें पता लगता है कि ना टाई की फियांसे है। ये जान के अब नकली टाई चौंक जाता है। ना टाई से अपनी इंगेजमेंट तोड़ना चाहती थी। टाई ना से बात करने जॉब पे आता है और साथ काम करवाने लगता है। ये देख ना भी हैरान होती है, क्योंकि टाई कभी ऐसा नहीं था। टाई को वैंग के ऑफ़िस में विल के ज़रिए पता लगता है कि वैंग टाई को जायदाद से आग करके बैठा है। वो ये देख चौंक जाता है। टाई अपने पुराने घर को छुप के देख रहा होता है, जिधर मालिक मकान उसके पेरेंट्स को रेंट ना देने पे सुना रहा था। उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। फिर वो मालिक मकान को सबक सिखाता है ताकि इसके पेरेंट्स सुकून से रहें। टाई की बर्थडे की तैयारियाँ बड़े तामझाम से चलने लगती हैं। उसी दिन सियोंग की भी बर्थडे होती है, जिसके लिए ना गिफ्ट लेकर उसके घर जाती है। वहाँ से फिर ना और सियोंग टाई की बर्थडे पार्टी में जाते हैं। ना को बूढ़ी औरत एक एनवेलप टाई को देने के लिए कहती है। ना टाई को वो एनवेलप दे देती है। उसमें लिखा था कि अगर अपनी बर्थडे वाले दिन टाई या सियोंग अपने असली पेरेंट्स से मिले तो सब पहले जैसा हो जाएगा। टाई भागता हुआ सियोंग को वैंग से टकराने से रोक लेता है, जिस बीच वो एनवेलप कहीं गिर जाता है। फिर ना टाई को बताती है कि वो सियोंग को पसंद करती है, जिस पे असली सियोंग चौंक जाता है और उसके बाद वो जब ना को टाई मतलब नकली सियोंग के साथ देखता है, उसको बहुत जलन होती है। चाहे सियोंग के पेरेंट्स गरीब क्यों ना हो, वो उससे बहुत प्यार करते हैं और उसके लिए केक भी लाते हैं। टाई को उस लेडी का एनवेलप तो कहीं नहीं मिलता। उल्टा अगले दिन स्कूल में टाई के पास किसी का मैसेज आता है कि वो सब जानता है। टाई खौफजदा हो जाता है और तभी सामने से सियोंग मोबाइल हाथ में लिए चलता हुआ आता है। टाई समझता है कि ये सियोंग का काम है, लेकिन ऐसा नहीं था। असल में ये मैसेजेस ओ जो टाई को पसंद करती है उसने भिजवाए थे। ओ आकर ना को टाई से दूर रहने का कहती है। सियोंग टाई से बात करने उसके घर आता है, लेकिन वो घर पे नहीं होता। तो सियोंग उसका इंतज़ार करते हुए उसके रूम में चला जाता है, जिधर उसको वही गोल्डन स्पून मिलता है। पीछे से टाई आकर उसके हाथ से वो स्पून झटपट लेता है और उसे वहाँ से जाने का कहता है। सियोंग जब बाहर निकलता है तो वैंग को देख कांपने लगता है, क्योंकि उसको अभी भी एक अजीब सा डर दिल में होता है। तो सियोंग बेहोश होकर गिर जाता है और उसके गरीब डैड उसको संभालते हैं। टाई की स्टेप मॉम का भाई जून अमेरिका से आता है। वो अकेले में टाई का गला पकड़कर पाँच साल पहले की कोई बात करने लगता है। अब पाँच साल पहले अमेरिका में असली टाई के साथ जून ने क्या किया, जिसकी वजह से उसे पैनिक अटैक्स आते थे, ये अभी हमें नहीं पता। टाई घबराकर अपने असली घर जाता है तो उसे अपनी फैमिली के साथ बड़ा खुश देखता है। ना कि एक फ्रेंड नारा की पाँच साल पहले मौत हो गई थी, जिसके बाद उसके फादर ना को स्टॉक करने लगे थे। टाई की मदद से वो अरेस्ट हो जाते हैं। वो उन्हें बड़ी सस्पिशियस नजरों से देख रही थी और ईवल स्माइल दे रही थी। टाई को एहसास हो जाता है कि जो उसे धमकी दे रहा है वो खुद भी गोल्डन स्पून को इस्तेमाल कर चुका है और उसी के पास वो एनवेलप भी है। वो अपने घर में उस एनवेलप को पढ़ते हुए लॉकर से अपना गोल्डन स्पून निकालती है। इधर रिवील हो जाता है कि नारा ने ओ के साथ स्वैप किया, पर वो बहुत बीमार रहती थी, जिस पर ओ की मौत हो गई और नारा ओ बन के जीने लगी। सियोंग के डैड का कंस्ट्रक्शन साइट पे एक भयानक एक्सीडेंट हो जाता है। उधर सियोंग और टाई आपस में बातें कर रहे होते हैं। सियोंग टाई को ना से दूर रहने का कहता है, तभी उसके पास एक्सीडेंट की कॉल आ जाती है, जिसके बाद टाई भी भागते हुए हॉस्पिटल जाता है, क्योंकि असली में तो वो उसके डैड हैं। वो भागता हुआ उस औरत को ढूंढता है और अपनी पुरानी पहचान की भीख मांगता है। ग्रैनी उसे स्पून देकर एक मील खाने का कहती है। ऐसा करने से वो दोबारा स्यूंग बन जाता है। दोनों फिर से अपनी असली जिंदगी में लौट जाते हैं। एक्सीडेंट की वजह से स्यूंग की फैमिली बहुत क्राइसिस में चली जाती है। तब ना अपने डिजाइनर्स बैग बेचकर स्यूंग को पैसे देने आ रही होती है, लेकिन ओ तब तक ना को दिखाने के लिए स्यूंग को उधार पैसे दे चुकी थी। अब बेचारे स्यूंग की फैमिली उधार चुकाने के लिए ओह के घर पे नौकर बन के जिंदगी गुजारने लगती है। एक साल बीत जाता है, सबका अच्छे अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन हो जाता है, सिवाय स्यूंग के जो बहुत सारी पार्ट टाइम जॉब्स कर रहा था। एक रात पार्टी में ओह स्यूंग को अपना नौकर पुकारती है, जिसपे ना को बहुत बुरा लगता है। स्यूंग वहाँ आकर ना को बता देता है कि उसने ये बात इसीलिए छुपाई क्योंकि वो ना को पसंद करता था। ना उसको फौरन हग कर लेती है। वहाँ जून टाई की जिंदगी में फिर से जहर घोलने लगता है, मगर अब जब भी कोई स्योंग की फैमिली को कुछ कहता है तो टाई फौरन भड़क जाता है, क्योंकि उसकी मेमोरीज में अभी भी उनका दिया प्यार शामिल था। स्योंग की ना के लिए कन्फेशन देख ओ भड़क जाती है। आखिरकार वो स्योंग को दरिया के पास बुलाती है और गोल्डन स्पून दिखाकर अपना रियल नाम बताती है। फिर स्योंग के स्पून को दरिया में फेंक देती है, मगर वो नकली था, लेकिन असली स्पून भी ओ के कब्जे में है। ना और टाई ओ के घर जाते हैं और ओ को स्योंग की फैमिली से अच्छा बिहेव करने का कहते हैं। स्योंग ओ से अपना चमचा मांगता है, मगर वो उसको बहुत तड़पाती है और अपनी उंगलियों पे नचवाती है। इसके बावजूद भी स्योंग और ना साथ डेट पे चले जाते हैं। दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। ओ स्योंग को सारे पैसे दस दिन में वापस करने का कहती है और फिर उसकी फैमिली को भी घर से निकलवा देती है।
मजबूरन स्युंग दोबारा टाई बन के चीजों को बेहतर करने का सोचता है, लेकिन उसके पास स्पून तो था नहीं। टाई को अपनी स्टेप मॉम के कमरे में एक आर्टिकल मिलता है। उसको देख टाई को मास शूटिंग का इंसिडेंट याद आ जाता है, जिसका इल्जाम उस पे लगा दिया गया था, मगर उसका जिम्मेदार कोई और था। ना के डैड की कंपनी नुकसान में जा रही होती है। वो वैंग को अपना एहसान चुकता करने को कहता है, क्योंकि वो वैंग के सारे राज जानते थे, मगर वैंग फौरन मुंह फेर लेता है। टाई ना के डैड के पास इंफॉर्मेशन लेने आता है कि कहीं टाई ने सच में मासूमों की जान तो नहीं ली। उसी रात ना के डैड का कत्ल हो जाता है। टाई ड्रंक घर आता है तो उसकी जैकेट पे खून लगा था। वैंग ये मामला फौरन फाश करवा देता है। अगली सुबह टाई खुद को उनकी मौत का जिम्मेदार समझ पैनिक करता है। वो उसको थप्पड़ मार मार के होश में लाती है। स्युंग बड़ी मुश्किल से ओह से अपना स्पून लेता है और दोबारा टाई बनने से पहले ना को किस करता है। मील खाने के बाद अब दूसरी बार दोनों बदल जाते हैं। अब नकली टाई यानी स्युंग बस दस साल बाद आखिरी बार स्पून इस्तेमाल कर पाएगा। तब तक उसको टाई की जिंदगी जीनी पड़ेगी। वो ना के डैड के फ्यूनरल में आता है। उधर ओह के डैड उसको मक्खन लगाने लगते हैं। टाई को ख्याल आता है कि जब वो स्युंग था तो ओ के डैड ने इनके साथ बहुत बुरा किया। उसके दिल में बदले की आग जलने लगती है। वो अपनी सोर्स से टैक्स वालों को ओ के डैड के काले करतूतों की खबर दे देता है और अपनी असली फैमिली को इनसे बचाता है। ओह तो जैसे उसको स्पून देकर पछताने लगी थी। अब टाई का इरादा सबसे चुन चुन के बदले लेने का था। वो वैंग का काम फिर से बेहतरीन तरीके से संभालने लगता है। वैंग और सब फिर से टाई में चेंज फील करते हैं। जून को सुकून नहीं आता। उसको खबर हो जाती है वैंग ने ना के डैड के कत्ल की रात टाई के कपड़े जलवा दिए थे। उसको शक हो जाता है कि इसमें जरूर कोई राज है। स्युंग उदास ना के लिए खाना लेकर आता है, फिर उसके बहुत नजदीक आ जाता है, लेकिन ना उसको दूर हटा देती है। इतने में टाई भी वहाँ आकर खाना खाने लगता है। वो क्योंकि असली स्युंग है, उसे ना की याद सता रही थी। फिर ना टाई की मदद से अपने डैड के कातिल को ढूंढने लगती है। जून टाई को एक पार्टी में ड्रग करके कत्ल का सच उगलवाने लगता है, लेकिन टाई जो असली स्युंग है उसको सच में कुछ पता नहीं होता। वो भी वहाँ मौजूद ये सब देख रही थी। टाई सोच में पड़ जाता है कि क्या सच में असली टाई ने ना के डैड को मारा है, क्योंकि अगर ऐसा है तो उसकी भरपाई अब नकली टाई को करनी पड़ेगी। वो जाकर स्युंग को मारने पीटने लगता है, मगर उसका डर देख फौरन टाई समझ जाता है कि ऐसा मुमकिन नहीं कि असली टाई किसी की जान ले, क्योंकि उसका दिल बहुत सॉफ्ट है। टाई की खूनी जैकेट जून के हाथ लग जाती है। बदले में वो वैंग से टाई के सारे शेयर्स मांगता है और टाई को अमेरिका भेजने का कहता है, क्योंकि जून को अपने हाथ से सारी दौलत जाती दिख रही थी। वैंग गुस्से से टाई को अमेरिका भेजने लगता है और नुकसान की वजह से चिल्लाकर कभी ना लौटने का कहता है। टाई को एकदम जाता देख ना भी उसे अपने डैड का कातिल समझने लगती है, क्योंकि सबूत उसके खिलाफ लग रहे थे।
दस साल गुजर जाते हैं। ओ टाई की फियांसी बन जाती है। टाई के पास गोल्डन स्पून इस्तेमाल करने का आखिरी मौका आने वाला था। वो कोरिया लौट आता है, मगर उसको देख सब शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि वो एक प्ले बॉय टाइप बन चुका था। ना एक जर्नलिस्ट बन जाती है और स्युंग नौकरियों की तलाश में चक्कर काट रहा होता है। स्युंग टाई का हुलिया देख हैरान रह जाता है। ना अभी तक टाई को कातिल समझती है। वैंग टाई को दोबारा कोरिया आने पे सुनाता है। उसको इतना बदला देख उसकी स्टेप मॉम और जून बड़े खुश होते हैं, क्योंकि उसके बजाय जून को वैंग की कुर्सी मिल जाएगी। टाई वियर्ड होने का बस नाटक कर रहा था ताकि जून को उससे खतरा महसूस ना हो। असल में ये सब टाई के गेम प्लान का हिस्सा था, क्योंकि अब वो अमेरिका जाकर ये बात जान चुका था कि मास शूटिंग का असली मुजरिम टाई नहीं, बल्कि जून था, जिसने टाई के हाथ में गन पकड़वा दी थी। अब टाई को इसकी सच्चाई सबके सामने लानी है। टाई अपना स्कैंडल फैलाकर डोशिन के स्टॉक्स की कीमत गिरवा देता है, फिर फौरन वो स्टॉक्स कोरियों के भाव खरीद लेता है। मीटिंग में टाई तैयार होकर आता है। वो जून की करप्शन का भांडा फोड़ देता है। वैंग भी टाई से बड़ा मुतासिर हो जाता है। ऐसे टाई फौरन जून की पोजीशन हड़प लेता है और जून को मुंह की खानी पड़ती है। जून ना को बोलता है कि उसके डैड को टाई ने मारा। ना अब पूरी तरह से श्योर हुए बदला लेने के लिए टाई को इंटरव्यू देने का कहती है। टाई मान जाता है तो वो चिढ़ के रह जाती है। वो समझती है कि टाई दोबारा ना के चक्कर में आ जाएगा। तभी वो टाई को धमकाने लगती है कि टाई का स्पून अभी भी ओ के पास है, जिस पर वो इंटरव्यू कैंसिल कर दे। जब टाई की स्टेप मॉम वैंग से जून की पोजीशन वापस करने का कहती है, वैंग उसको चौंका देता है। उसे सब मालूम है कि जून असल में स्टेप मॉम का भाई नहीं बेटा है। टाई ना को बता देता है कि उसने उसके डैड को नहीं मारा। इनका शक जून पे होता है। टाई की मदद से ये दोनों सबूत इकट्ठा करने लगते हैं। स्युंग को असली स्युंग की लिखी नोटबुक मिलती है, जिसमें गोल्डन स्पून के बारे में लिखा था, मगर टाई से पूछने पर वो झटक से मना कर देता है। वापसी में स्युंग को भी वो ग्रैनी गोल्डन स्पून दे देती है। जून ना के फादर के कत्ल पे सरेंडर कर देता है। अब स्युंग को भी सब पता लग जाता है कि असली स्युंग ने उसकी लाइफ चुराई। वो छुप के गोल्डन स्पून से उसके घर दो बार खा लेता है, मगर टाई अभी भी गरीब होना नहीं चाहता था। वो स्युंग का चमचा नकली चमचे से बदल देता है, फिर अपने साथ खाना खिलवाते लाइफ प्रॉब्लम्स बताता है ताकि स्युंग पीछे हट जाए। स्युंग यहाँ अपने बड़ेपन का सबूत दे देता है। वो कहता है कि उसके गरीब पेरेंट्स बहुत अच्छे हैं, तो अब वो टाई नहीं बनेगा, स्युंग ही रहेगा। टाई जीत के भी हार जाता है। ड्रंक टाई ओ को किस करने लगता है, फिर भागता हुआ ना के पास आकर हग करता है। टाई और स्युंग की बर्थडे होती है, लेकिन जब वैंग उनके सामने आता है तो कुछ नहीं होता। जैसे ही सामने से स्युंग के असली डैड आते हैं, ये दोनों अपनी असली लाइफ में एक दिन चले जाते हैं। अब स्युंग को शक हो जाता है कि वैंग टाई का असली डैड नहीं है, क्योंकि उसके आने से कुछ नहीं हुआ। स्युंग ना के साथ बीच पे जाता है। ना उसको बता देती है कि वो सच जान गई है। स्युंग रोने लगता है तो ना उसको किस करती है, क्योंकि दोनों एक दूसरे को चाहते थे। वैंग का डार्क सीक्रेट यहाँ हमें पता लगता है। वो ये कि वैंग खुद भी गोल्डन स्पून इस्तेमाल कर चुका है। जो भी वैंग के पास है वो असली वैंग का था। वैंग ने ही जून को झूठा दिलासा देकर जबरदस्ती सरेंडर करवाया, जबकि ना के डैड का मर्डर तो सीक्रेट्स की वजह से वैंग ने ही किया था। जून तो वैंग की वजह से फंस जाता है। वो जेल से भागकर टाई को चाकू से स्टैब करने लगता है। तभी उसके रियल डैड सामने आ जाते हैं, क्योंकि ओ की वजह से उन्हें सब पता लग गया था कि टाई असली सियोंग है। इसकी वजह से सियोंग के डैड की डेथ हो जाती है। टाई का हाल खराब हो जाता है। जून वैंग के पास आकर उसको मारने लगता है। वैंग जून को सच्चाई बता देता है कि वो जिसे अपनी बहन समझता है वो असल में उसकी मॉम है, जिस पर जून खुद को ही मार देता है। टाई को वैंग के करतूत पता लग जाते हैं और वैंग को टाई की सच्चाई। वैंग ने अपने ही दोस्त को कत्ल करके उसकी लाइफ चुराई। दोनों शातिर लोग एक दूसरे के आमने सामने होते हैं। इतने में पुलिस दोनों को अरेस्ट करने आती है, क्योंकि ईविल वैंग ने टाई को फंसाने के लिए उसकी खूनी जैकेट पुलिस को भेज दी थी। टाई वहाँ से भाग निकलता है। स्योंग आकर वैंग को कन्फ्रंट करता है, क्योंकि वो सच जान चुका है कि उसके फादर असली वैंग को इस वैंग ने मारा था। टाई वैंग के गोल्डन स्पून से खाना खाता है। उसको वैंग की सारी ओल्ड मेमोरीज आ जाती हैं। वो वैंग को खुद सरेंडर करने का कहता है, लेकिन वैंग उसका गला पकड़ लेता है। उधर ना और स्योंग को बहुत पुरानी सीसीटीवी फुटेज मिल जाती है। ओ ना के कहने पर उसको लाइव टेलीकास्ट कर देती है, जिसमें ये साफ जाहिर था कि कातिल वैंग है। वैंग गिरफ्तार हो जाता है, मगर वैंग अपने आदमी से टाई को जहर दिलवा देता है। टाई की मौत हो जाती है। तीन साल गुजर जाते हैं। स्योंग गोल्डन स्पून पे वेबटून लिख के बहुत फेमस हो जाता है, मगर ना अभी भी असली स्योंग को मिस करती थी। एक दिन ना किसी गार्डनर से इंटरव्यू लेने बीच पे जाती है। इधर हमें पता लगता है कि वो तो असली स्योंग है, क्योंकि जिस दिन वैंग ने टाई को जहर दिलवाया था उस वक्त किसी गार्डनर ने उसके गोल्डन स्पून से खाना खा लिया था और टाई की जगह वो बलि का बकरा बन गया। दोनों साथ वक्त गुजारने लगते हैं। इधर इस ड्रामे की एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.